प्रशांत जी आ रहे हैं आपके पास कुछ ही देर में। राजेश सतपुते जी, आप एफ एन सुपरस्टार तैयार रखिएगा। गाबा सर आपके पास आएंगे चार्ट का चमत्कार के लिए और मिड कैप फंडा के लिए सनी अग्रवाल जुड़ेंगे हमारे साथ कुछ ही देर में। आ, लेकिन इससे पहले कुछ और स्टॉक्स देख लेते हैं। हमने अभी भी P F C R E C की बात की थी, दोनों इस समय डे हाई पर, गुजरात गैस डे हाई पर, लेकिन वापस मेरे रेडार पर आ रहा है गेल। गाबा सर, आज हमारा सुबह का पहला क्विक सिंगल, अब डे हाई पर गेल। आ, अब यहाँ पर क्या व्यू बनेगा? लग रहा है क्या ये एक बड़े ब्रेकआउट की तरफ बढ़ रहा है स्टॉक?
एक्चुअली ये मूव जा रहा है 200 की तरफ, अब ट्रेड कर रहा है 186, that means 14 rupees up from here. लेकिन ऑन द वे कुछ पड़ाव होते हैं, इसलिए मैंने एक 190 दे दिया है टारगेट, वहां तक तो चला ही जाएगा, फिर 195, फिर 200। लेकिन जो सेटअप है ऑन हाई टाइम फ्रेम में, उसमें ताकत है, स्ट्रेंथ है, तो इस बाय ऑन डिप्स 185 का कोई स्टॉप लगा कर चले तो अब भी मौका है गेल का।
बिल्कुल, और 196.35 पर इसका प्रीवेलिंग 52 वीक हाई प्लेस्ड है, यहाँ से करीब दस रुपये दूर, तो स्टॉप लॉस एडजस्ट कर लें आप, लेकिन उस ट्रेड में बने रहें क्योंकि अच्छी खासी वो ट्रेड ग्रिप में है। एक और ट्रेड जो अब ग्रिप में होगी वो है श्रीराम फाइनेंस। एक बार श्रीराम फाइनेंस लेकर आइए, और ये हमने बात की थी इस स्टॉक की कि पहला डिसेंट मूव इंडेक्स में इंक्लूजन के बाद। मानस, अगर किसी ने वो ट्रेड ले ली जिससे हम डिस्कस कर रहे थे, तो अब यहाँ पर स्टॉप लॉस क्या होगा?
तो देखिए, अगर श्रीराम फाइनेंस में मॉर्निंग में ट्रेड ले लिया गया है तो स्टॉप लॉस को अब रिवाइज कर लेना बेहतर रहेगा और जो नया स्टॉप लॉस है वो रहेगा 2499 का और टारगेट रहेंगे 2610, जो मैंने शायद पहले भी 2610 की बात की थी, तो 2610 तक के टारगेट पॉसिबल है, लेकिन स्टॉप लॉस को रिवाइज करके 2499 कर लें।
अच्छा, आप देखिए वीरू मिड कैप ग्रीन में आ गया, जो हमने डिस्कस किया था कि मिड कैप सबसे पहले ग्रीन में आएगा, वो तो आ गया मिड कैप इंडेक्स। एक, एक पार्ट तो पूरा हो गया सेटअप का, अब दूसरा पार्ट पूरा होने की मेरे को लग रहा है तैयारी हो रही है। Nifty भी मुझे लग रहा है यहाँ से आपको और अच्छी खासी रिकवरी देगा, एटलीस्ट, uh, एक बार कोशिश तो करेगा इवन टेरिटरी में आने की, क्योंकि ये जो ग्लोबल फैक्टर्स है कभी भी डिक्लाइन आए ना, और वो भी इतने बड़े अप ट्रेंड में, तो एक बार के लिए तो आपको लीप ऑफ फेथ लेना चाहिए मार्केट में कि भाई, वरना हम बाय ऑन डिप्स कह रहे हैं, फिर डिप आए तो बाय ना करें तो कोई मतलब नहीं है। तो एक मुझे लग रहा है कि शायद मार्केट आपको स्विंग देने के लिए तैयारी कर रहा है यहाँ पर। इवन बैंक Nifty में भी अब फोर्टी सेवन थ्री थर्टी पर हैं हम, आज एक्सपायरी है यहाँ पर ऑब्वियसली, लेकिन बैंक Nifty में भी थोड़ी सी हल्की सी रिकवरी आई है, लेकिन ये शायद और बढ़ेगी यहाँ से।
हम्म, जी हाँ, तो अभी तक तो रिकवरी आ रही है और <clears throat> Nifty करीब करीब बाईस तीन सौ पचहत्तर को स्ट्राइक करता हुआ, इंडेक्स थोड़ा सा स्टेबल होने की कोशिश कर रहा है, ब्रेथ थोड़ी सी इंप्रूव होते हुए। अच्छा, आज अभी तक के जो ट्रेड्स थे उसमें एक ट्रेड और अच्छा रहा है और वो था टेक महिंद्रा। खोलते ही राजेश सतपुते जी ने मेरे ख्याल से मार्क किया था। राजेश जी अच्छा रहा, आपकी स्पॉटिंग ठीक रही, कौन सा कॉल लिया आपने? एक बहुत ही वीक स्ट्रक्चर पे, डे हाई पे सवा परसेंट ऊपर। अभी कैरी करें या फिर बुक कर लें इसको?
वीरेंद्र जी, मुझे लगता है कि वैसे खोने में ज्यादा नहीं है, क्योंकि जितना करेक्शन था एग्जैक्ट 200 EMA पे आके एक पुल बैक तो प्रोबेबली एक्सटेंशन मिल सकता है। तो देखिए स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से अगर जिनको जिसको बुक करना है वो बात जुदा है, लेकिन अगर कोई वक्त देना चाहे तो देना चाहिए। 1240 का जो स्टॉप लॉस है उसी के साथ बने रहे। प्रोबेबली हम लोग 1280 और 1300 ये रेंज देखेंगे।
टेक महिंद्रा एक पुल बैक मोड में टीसीएस की वकालत की थी मानस ने, तो आईटी में कुछ थोड़ी सी स्टेबिलिटी के साइंस ढूंढते हुए हमारे आज के मेहमान। और निफ्टी आईटी आज क्या कर रहा है, जरा स्क्रीन पे लिखाएंगे। बत्तीस अंक ऊपर निफ्टी आईटी का अच्छा है, बड़ी इंटरेस्टिंगली आज का लो वही रहा जो बाईस मार्च का था, यानी इस दौर का जो लो है वो बाईस मार्च का लो ही है, उसको रिविजिट किया फिर वहां से एक पुल बैक देता हुआ। वीकनेस कहाँ पे है? वीकनेस को अगर हम थोड़ा सा लोकेट करें, भारत फॉर्ज आपकी स्क्रीन पे आएगा ग्यारह सौ अट्ठावन। हालांकि देखिए वीक नहीं कहेंगे, मतलब इंटरडे बेसिस पे एटलीस्ट वीक नहीं कहेंगे, जहां पे खुला उस ट्रेजेक्टरी से अभी तक तो पुल बैक ही ले रहा है, ज़्यादा अगर आप देखें तो यहाँ पे दिक्कत नहीं है। ओबरा रियल्टी कल रियल स्टेट पे इसमें काफ़ी अच्छा खासा मूव था, आज थोड़ा सा रिट्रेस हुआ, बैक फुट पे आता हुआ। और एक बार आप लेके आइएगा नेस्ले, आज यहाँ पे भी थोड़ा सा पच्चीस सौ पच्चीस का स्तर यहाँ पे है, बट ज़्यादा आई थिंक मैं ट्रेड्स यहाँ पे लोकेट नहीं कर पा रहा हूँ। बस एक और स्टॉक का जिक्र करता हूँ, दैट्स जी एन एफ सी, एक परसेंट ऊपर आके ट्रेड करता हुआ। इस पे एक प्राइस भी लेते हैं जी एन एफ सी पे। अमित आपका व्यू, क्योंकि मैं जो मेरे सिस्टम ने अलर्ट किया वो यही कि it's again above all moving averages, I think post second Feb. आपका सेंस क्या कह रहा है यहाँ पर?
जी वीरेंद्र जी, एक राउंडिंग पैटर्न बना के अपने क्रूशियल मूविंग एवरेजेस के ऊपर जीएनएफसी काफी एक अच्छे मोमेंटम से निकल रहा है। इनफैक्ट जिस प्राइस पे ऑलमोस्ट इसने सारे एक compression of moving averages clear किया है, तो यहाँ पे बाई की ही सलाह रहेगी। आज का लो जो लगभग 655 के आसपास है, वहां आप लगभग सिक्स फिफ्टी, दस रुपए का एक स्टॉप लॉस रख सकते हैं 658 का, और टारगेट्स रहेंगे लगभग 685 से 690 के।
जी एन एफ सी छः सौ अड़सठ पे आके ट्रेड करता हुआ, और इस वक्त टाटा पावर का ट्रेड की स्पॉटिंग हुई थी, वो भी अच्छा कर रहा है, ग्रिप में होगा। और अल्ट्राटेक सीमेंट को लेके आइएगा। <clears throat> जैसे कि मैं कह रहा था ना, आई मीन मैं ओपनिंग के वक्त देख रहा था इस प्राइस को, लेकिन मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया क्योंकि ओपनिंग जहां पे हुई, जिस क्लस्टर पे हुई, वहां से सिंक कर गया बीस एक सौ अट्ठावन, मैं दस एक सौ अट्ठावन पे आके ट्रेड करता हुआ। आ, इस पर एक रीजनेबल एंट्री पॉइंट क्या होगा राजेश सतपुते जी, अगर री एंट्री में पक, मतलब थोड़े डिप के बाद पकड़ना है अल्ट्राटेक सीमेंट को तो? क्योंकि मैं सिर्फ आज के प्राइस पर फोकस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर मैं थोड़ा बड़ा प्रोस्पेक्टिव रख के व्यू लूँ तो पाँच जनवरी के बाद की अब तक की ये पूरी की पूरी प्राइस चलने जो है वो कटने को तैयार है। आपका सेंस क्या कह रहा है अल्ट्राटेक सीमेंट पे इस वक्त?
कि अल्ट्राटेक में एक बड़ा ब्रेकआउट हुआ है। अगर आप इसका डेली चार्ट देखें तो फॉलोइंग चैनल जो हम जो बात कहते हैं उसका ब्रेकआउट कल हुआ था और आज यहाँ पे गैप अप हुआ। तो ये जो ब्रेकआउट का लेवल है वो है दस हजार, दस हजार और दस हज़ार एक सौ, तो ये एक सौ पॉइंट की रेंज है, काउंटर भी बड़ा है, तो मुझे लगता है कोई डिप मिलता है इस लेवल के आसपास तो डेफिनेटली बाय करना चाहिए। दस हजार के नीचे स्टॉप लॉस प्लेस करे। अकॉर्डिंग टू जिस फॉर्मेशन जो जो टारगेट का प्रोजेक्शन है वो कम से कम दस हजार छह सौ का बनता है, तो यहाँ पे बड़ा मूव मिलना चाहिए, तो it's a buy on dip count.
Buy on dips counter. देखिए P S Use, P S Use, P S Use, मेरी नज़र सिर्फ वहीं पर है और मेरे ख्याल से अब मार्केट उस वो जो न्यूज़ का हमने जो कल लक्ष्मण जी ने ब्रेक भी की थी वैसे गेल, उसका इम्पैक्ट अब दिख रहा है आपकी स्क्रीन पर। अब गेल ढाई परसेंट ऊपर, करीब करीब 190 के करीब ये स्टॉक ज़्यादा हुआ। गेल की बात कर रहा हूँ मैं डायरेक्टर साहब, एक बार दिखा दीजिए उस स्टॉक को। और उसके बाद अब हम ये देखिए ये 188.55 पर इस समय। गाबा सर कॉल बहुत शानदार रही वो, इवन इन वीक मार्केट ये स्टॉक अब डे हाई पर। चलिए अब चार का चौका की शुरुआत करते हैं। प्रशांत जी, uh, आपका सस्ता ऑप्शन ट्रेड
तो अनुज जी, मुझे फार्मा सेक्टर में जो ऑरो फार्मा है यहाँ काफी अच्छा ट्रैक्शन नजर आ रहा है। यहाँ से मैं कम से कम 1145, 1150 तक की मूव एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्विक टाइम में। तो इस मोमेंटम को हम 1120 की जो कॉल है 1120 स्ट्राइक प्राइस, इससे ट्रेड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस रखेंगे 30-31 के आसपास और यहाँ से जो टारगेट होगा वो होगा पचपन, फिफ्टी फाइव का।
औरो फार्मा। अच्छा, लूपिन में भी अच्छा मूव आ रहा है बाय द वे, लूपिन भी डे हाई पर आया, फार्मा में भी आज अच्छा मोमेंटम है इस समय, आ, लेकिन आ, प्रशांत जी की कॉल औरो फार्मा पर है। आ, राजेश जी आपका एफ एन ओ सुपरस्टार।
अनुज देखिए, नजर पे था एस्कॉर्ट्स, लेकिन <laughs> टाइम आते आते मुझे लगता है यहाँ पे एक बड़ा मूव आ चुका है, तो इसको मैं स्किप करूंगा। Then I would like to switch to NMDC. NMDC का स्ट्रक्चर बेहतरीन है, मुझे लगता है यहाँ पे एक फॉलोअप मिलना चाहिए। 218 220 ये इसकी रेंज है बाइंग की, तो बाय करें NMDC with stop loss of 215 और जो टारगेट स्विंग का है मेरे हिसाब से आज का टारगेट 232 से 235 का होना चाहिए।
ये राजेश जी का ट्रेड हो गया एनएमडीसी। देन चार्ट का चमत्कार पिक करते हैं प्रकाश सर के साथ। प्रकाश सर बताइए क्या पिक कर रहे हैं आप?
आई थिंक मेरा ध्यान पॉलीकैब पर है। पॉलीकैब ट्रेड कर रहा है 5238 पर, बस 5200 का स्टॉप लगा कर चले तो पॉसिबल है फर्स्ट टेक्निकल टारगेट 5300 के होंगे, फिर हायर जोन देखेंगे। इसमें एक स्ट्रेंथ नजर आती है पॉलीकैब में और हायर जोन देखेंगे, तो पॉलीकैब पर ध्यान है।
पॉलीकैब आप पिक कर रहे हैं और बावन सौ चालीस पैकेट ट्रेड कर रहा है। अच्छा, बहुत देर से हमने पॉलीकैब देखा नहीं था, अभी एक बार इस पर एक रिलुक करेंगे। सनी अग्रवाल इस बीच हमारे साथ मौजूद हैं फंडामेंटल नोट पर बातचीत करने के लिए। Sunny, good after, good, good morning. आपका आज का मिड कैप फंडा?
या गुड मॉर्निंग। आज का मेरा पिक रहेगा Raymond limited. Current market price 1850 के आसपास है।
और करंट मार्केट प्राइस पे कंपनी का मार्केट, मार्केट कैप तकरीबन 12,000 करोड़ के आसपास है और मेरा प्राइस टारगेट रहेगा बाईस सौ ट्वेंटी टू हंड्रेड का with investment horizon of six to twelve month. अगर हम कंपनी के कारोबार की बात करते हैं तो एक वेल डाइवर्सिफाइड कंपनी है फैशन बिजनेस में, रियल एस्टेट और इंजीनियरिंग में। और रिसेंटली हमने देखा था कि कंपनी ने इनका जो फैशन बिजनेस है, अपैरल एंड टेक्सटाइल बिजनेस, उसमें एक डीमर्जर अनाउंस किया था, जिसमें चार शेयर लाइफस्टाइल बिजनेस के मिलेंगे, पाँच शेयर रेमंड के सामने, और ये अभी रेगुलेटरी अप्रूवल के तहत अभी प्रोसेस में है। तो मुझे लगता है कि एक बड़ा ये वैल्यू अनलॉकिंग का एक बड़ा पोटेंशियल है इसमें आगे जा करके। At the same time their real estate business जो कि एक सेकंड बड़ा वर्टिकल है कंपनी के पोर्टफोलियो में, ये भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। दिसंबर क्वार्टर में काफी अच्छी सेल्स और कलेक्शन एफिशिएंसी हमने देखी थी। At the same time recently इन्होंने अभी दो नए जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट साइन किए हैं एमएमआर रीजन में। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो थाने का जो एक लैंड डेवलपमेंट पोटेंशियल है, उसके अलावा अब ये दूसरे एरिया में भी डाइवर्सिफाई कर रहे हैं। और इंजीनियरिंग बिजनेस जो कि ऑटो सेक्टर को केटर करता है प्रीडोमिनेंटली, वहां भी रिसेंटली एक कंपनी ने एक एक्विजिशन की थी, जिसके चलते इन्हें जो सनराइज सेक्टर है जैसे डिफेंस और एरोस्पेस, उसमें कहीं ना कहीं एक एंट्री मिली है, जो कि थर्ड लार्जेस्ट सेक्टर है in terms of revenue and EBIT for Raymond. तो इसके चलते मुझे लगता है कि आ, आ, एक वेल डाइवर्सिफाइड कंपनी मिल रही है across lifestyle, engineering and real estate. And at the same time on valuation front मुझे लगता है कि काफी रीजनेबल ट्रेड हो रहा है। हमारा ये मानना है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में जो कि नेक्स्ट ईयर है, करंट ईयर है, इसमें कंपनी तकरीबन साढ़े आठ सौ से नौ सौ करोड़ का प्रॉफिट दर्ज करेगी और जो मार्केट कैप है कंपनी का अभी बारह हजार करोड़ के आसपास है। आरओई आरओसी भी मोर देन ट्वेंटी परसेंट है अगर मैं कंसोल लेवल पे देखता हूँ। तो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म के लिहाज से पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए।
हो गई सनी जी की पिक्चर। चलिए चारों के चारों ट्रेड्स रिकैप करते हैं आपके लिए। प्रशांत जी ने औरोबिंदो फार्मा पर बेट लिया एक सस्ता ऑप्शन ट्रेड में, एक अप्रैल इलेवन ट्वेंटी की कॉल, थर्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस, फिफ्टी फाइव रुपीज़ के टारगेट्स यहाँ पर। राजेश सतपुते ने पिक किया एनएमडीसी, दो सौ पंद्रह का स्टॉप लॉस यहाँ पर, दो सौ बत्तीस और दो सौ पैंतीस के टारगेट्स रहेंगे। गाबा सर की पिक थी पॉलीकैब, पॉलीकैब में फिफ्टी टू हंड्रेड के स्टॉप और ऑलरेडी उनके टारगेट की तरफ बढ़ता हुआ ये स्टॉक फिफ्टी थ्री हंड्रेड की तरफ। और सनी जी ने पिक किया रेमंड, और रेमंड पर एक अच्छा खासा टारगेट बाईस सौ का। एक बार पॉलीकैब लेकर आइए वापस इंट्राडे में। और वीरू अगेन बिल्कुल आ, मैंने भी अभी नोटिस किया जब गाबा सर ने वो ट्रेड दी, और ये पिछले कई दिनों में लगातार एक बाय ऑन डिप्स दे रहा है, वापस उस ट्रेजेक्ट्री में आ रहा है जिसके लिए जाना जाता था।
बिल्कुल अनुज, और वो जो कैंडल थी ना, वो खबर वाली, आई थिंक जिस दिन एग्जैक्टली न्यूज़ आई थी आठ जनवरी की कैंडल, अब उसका नाइन्टी परसेंट लॉस कंपनसेट हो गया।
हाँ। हम्म।
तो क्लियर ये Anuj not exactly a day trade but क्या बाजार ने एक अच्छे स्टॉक को एक बुरी खबर के बीच में, जो कि फर्दर आई थिंक उसमें नेगेटिव न्यूज़ फ्लो आगे एक्सीड नहीं हुआ, हाथों हाथ लिए, है ना? और हमने उस दिन याद है मुझे गुरमीत से बात की थी, कन्विक्शन रहा एच एन आई का और जो होल्डर थे इस स्टॉक के, उनका बना रहा।
बिल्कुल, देखिए इसमें एक चीज़, इसमें एक चीज़ है, इसमें कन्विक्शन रहा। सबसे बड़ी बात ये थी कि इसमें लोगों का कन्विक्शन बना रहा। और अब एक चीज़ है, अब आपने देखिए एकदम बिल्कुल ही हाईएस्ट पॉइंट पे एकदम आपने अट्ठावन सौ पे ही ले लिया था, तब तो खैर अलग बात है।
हाँ।
अदरवाइज अगर आप एक इसमें पोर्टफोलियो इन्वेस्टर रहे हैं तो अब इसमें आपका वापस प्रॉफिट बन रहा होगा, अच्छा खासा प्रॉफिट बन रहा होगा।
हाँ।
और अगेन इसमें वीरू, लेकिन दोबारा नहीं होना चाहिए ऐसा कुछ, ये मैं बार बार कहता हूँ। सेकंड टाइम अगर होगा तो मार्केट का फेथ हिलेगा, एक बार के लिए मार्केट आपको बेनिफिट ऑफ डाउट दे देता है। चलिए अभी काम करते हैं, last leg of the show है, एक बार यतिन के पास चलते हैं स्टॉक्स ऑफ द डे के लिए।